मिस्टर एंड मिसेस कपूर के विवाह को तीन वर्ष हो चुके हैं और उनका डेढ़ साल का एक बेटा है। अब वे दूसरे बच्चे को जन्म देने से पहले कम से कम चार से पाँच साल तक रुकना चाहते हैं और इसके लिए उन्हें जन्म नियंत्रण का कोई तरीका अपनाना होगा। जब उन्होंने इस बारे में अपने डॉक्टर से सलाह ली तो उनके डॉक्टर ने उन्हें Intrauterine Devices, जिसे हम अंतःगर्भाशयी युक्ति या IUD कहते हैं, इस डिवाइस का उपयोग करने की सलाह दी। इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे कि कैसे अंतःगर्भाशयी युक्ति यानी IUD महिलाओं के लिए जन्म नियंत्रण का एक अच्छा तरीका होती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले याद कीजिए कि जन्म नियंत्रण का क्या मतलब होता है। जन्म नियंत्रण का मतलब ऐसी युक्तियों को अपनाने से है जिससे गर्भधारण को रोका जा सके, और गर्भधारण तब होता है जब एक शुक्राणु एक अंडाणु को निषेचित करता है, जिसके परिणाम स्वरूप जाइगोट यानी युग्मनज का निर्माण होता है। बाद में यह युग्मनज गर्भाशय में प्रत्यारोपित हो जाता है और धीरे-धीरे एक भ्रूण के रूप में विकसित हो जाता है। इस प्रकार जन्म नियंत्रण का उद्देश्य गर्भधारण को रोकना है। अंतःगर्भाशयी युक्तियां या IUD अनचाहे गर्भधारण को तो रोकती ही हैं, लेकिन ये युक्तियां उन महिलाओं के लिए भी सुझाई जाती हैं जिनके आर्तव चक्र या मासिक धर्म अनियमित होते हैं, ताकि उनके आर्तव चक्र को नियमित किया जा सके। अब चलिए समझते हैं कि ये अंतःगर्भाशयी युक्तियां कैसे काम करती हैं। तो इनमें से किसी एक अंतःगर्भाशयी युक्ति को गर्भाशय के अंदर स्थापित किया जाता है। ये युक्तियां कुछ इस तरह दिखाई देती हैं, यानी इनकी संरचना अंग्रेजी के टी अक्षर के समान होती है। ये युक्तियां मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। एक है कॉपर रिलीजिंग यानी तांबा मोचक, जिसे इसकी टी आकार की संरचना के कारण कॉपर टी के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरी है हार्मोन रिलीजिंग यानी हार्मोन मोचक। ये युक्तियां आकार में काफ़ी छोटी होती हैं। इनकी लंबाई लगभग 1.2 इंच और चौड़ाई लगभग 1.1 इंच होती है, और इनके इस छोटे आकार के कारण इन्हें गर्भाशय के अंदर स्थापित करना बहुत आसान होता है। और जब इनमें से किसी युक्ति को गर्भाशय के अंदर स्थापित कर दिया जाता है तो यह कुछ इस तरह दिखाई देती हैं। इन IUD की विशेषता यह है कि इन्हें गर्भाशय में लगाए जाने के तुरंत बाद ही ये अपना काम करना शुरू कर देती हैं। अब आइए समझते हैं कि ये IUD काम कैसे करती हैं। तो दोनों प्रकार की IUD यानी कॉपर रिलीजिंग IUD और हार्मोन रिलीजिंग IUD गर्भधारण को रोकने के लिए अलग-अलग तरीके से काम करती हैं। कॉपर रिलीजिंग IUD, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, कॉपर आयन निर्मुक्त करती हैं। ये कॉपर आयन न केवल शुक्राणुओं की गतिशीलता को बाधित करते हैं बल्कि उन्हें नष्ट भी कर देते हैं।
मूल रूप से शुक्राणु अंडाणु को तभी निषेचित कर पाते हैं जब वे गर्भाशय से तैरकर ऊपर फैलोपियन नलिका के भीतरी भाग तक पहुंचते हैं, क्योंकि बिना निषेचित हुआ अंडाणु यहीं पर होता है। लेकिन यदि गर्भाशय के अंदर शुक्राणुओं की गतिशीलता बाधित हो जाती है या शुक्राणु गर्भाशय में प्रवेश करते समय ही नष्ट हो जाते हैं, तो ऐसे में यह संभव नहीं होता है कि वे फैलोपियन नलिका के भीतर जाकर अंडाणु को निषेचित कर सकें। इस तरह copper releasing IUD copper ion निर्मुक्त करके शुक्राणुओं को निष्क्रिय कर देती हैं और गर्भधारण को रोक देती हैं। इसी प्रकार हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी गर्भाशय में प्रोजेस्टेरॉन या प्रोजेस्टेरॉन के व्युत्पन्न हार्मोन निर्मुक्त करती हैं। हम जानते हैं कि प्रोजेस्टेरॉन एक स्टेरॉयड हार्मोन होता है जो सामान्यतः अंडाशय द्वारा उत्पादित किया जाता है। यह प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन गर्भाशय ग्रीवा, जो कि गर्भाशय का यह निचला भाग होता है, यहाँ बनने वाले श्लेष्मा को गाढ़ा कर देता है। इसके कारण शुक्राणु गर्भाशय ग्रीवा से होकर गर्भाशय में प्रवेश नहीं कर पाते हैं या फिर उनकी गति काफ़ी धीमी हो जाती है। इसके अलावा यह आईयूडी गर्भाशय को निषेचित युग्मनज के प्रत्यारोपित होने के लिए भी अत्यधिक अनुपयुक्त बना देती हैं। ऐसे में यदि शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन हो भी जाए और जाइगोट यानी युग्मनज बन भी जाए तो भी वह युग्मनज गर्भाशय में प्रत्यारोपित नहीं हो पाता है, जिससे गर्भधारण नहीं होता है। तो इस तरह हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी गर्भावस्था को रोकने का काम करती हैं। जन्म नियंत्रण के अन्य तरीकों की तुलना में आईयूडी का उपयोग करने के बहुत सारे लाभ भी हैं, जैसे आईयूडी अत्यधिक प्रभावी होती हैं और इनकी असफलता की दर बहुत ही कम है। इसका मतलब यदि कोई महिला आईयूडी का उपयोग कर रही है तो उसमें गर्भधारण की संभावना बहुत ही कम होगी। इसके अलावा आईयूडी को गर्भाशय में लगाना बहुत आसान होता है और इस प्रक्रिया में दर्द भी नहीं होता है या बहुत मामूली दर्द होता है, जिसके लिए किसी भी प्रकार के एनेस्थीसिया की आवश्यकता नहीं होती है। साथ ही इसे लगाने में चिकित्सक को केवल पाँच से दस मिनट का समय लगता है। इनका एक अन्य लाभ यह है कि एक बार लगाने के बाद आईयूडी को सुरक्षित रूप से आठ से दस वर्षों तक गर्भाशय के अंदर छोड़ा जा सकता है और इस पूरी अवधि के दौरान ना तो इनमें कोई खराबी आती है और ना ही इनकी प्रभावशीलता में कोई कमी आती है। साथ ही प्रायः शरीर पर इनका कोई गंभीर साइड इफेक्ट भी नहीं होता है और जब भी युगल बच्चे को जन्म देना चाहते हों तब इन्हें बड़ी आसानी से निकाला भी जा सकता है। यही कारण है कि ऐसे विवाहित जोड़ों को आईयूडी का उपयोग करने की सलाह दी जाती है जो बच्चे को जन्म देने से पहले कुछ वर्षों तक प्रतीक्षा करना चाहते हैं।
इनका एक अन्य लाभ यह है कि एक बार लगाए जाने के बाद इन्हें बार-बार निकालने और फिर से लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके अलावा आईयूडी काफ़ी किफ़ायती भी होती हैं और सरकारी अस्पतालों और सार्वजनिक स्वास्थ्य केंद्रों पर निःशुल्क उपलब्ध हैं। आईयूडी की एक अन्य विशेषता यह है कि इन्हें हटाने के तुरंत बाद जनन क्षमता पुनः तुरंत प्राप्त हो जाती है। अब क्या आईयूडी के इस्तेमाल से कोई नुकसान भी है? तो आईयूडी के बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हैं। हालांकि आईयूडी के कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे अनियमित आर्तव चक्र, असामान्य रक्तस्राव, ऐंठन और थोड़ा बहुत सिर दर्द। लेकिन चूंकि आईयूडी के साइड इफ़ेक्ट से कहीं ज़्यादा इसके लाभ हैं, इसलिए इन्हें दुनिया भर में महिलाओं के लिए जन्म नियंत्रण के एक बेहतर तरीके के रूप में सुझाया जाता है। लेकिन ध्यान रहे कि आईयूडी लगवाने का निर्णय डॉक्टर से सलाह लेकर ही किया जाना चाहिए और कोई भी आईयूडी केवल एक पंजीकृत चिकित्सक द्वारा उचित नैदानिक स्थितियों में ही लगाया जाना चाहिए, अन्यथा इससे संक्रमण और जटिलताएं उत्पन्न हो सकती हैं।